हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से, ठीक है। इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
यहाँ पर जो हम कर रहे हैं पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान, थानेसर का अपना विशेष स्थान रहता है और थानेसर जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्व रखता है। लेकिन इसको करने से पहले आपको मैं बता दूं कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और अभी तक शेयर नहीं किए हो तो शेयर ज़रूर करें, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है और ये महत्वपूर्ण है। कहते हैं जो बच्चे दूसरे बच्चों के बारे में सोचते हैं उसके बारे में कोई ना कोई ज़रूर सोचता है और कोई ना कोई ज़रूर अच्छा करता है उसके लिए, इसलिए शेयर ज़रूर करें। शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। और पहली बार चैनल देख रहे हो, पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है आने वाला समय में आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। और आपको पता है कि Tripan study centre हमेशा कुछ ना कुछ आपके लिए सदैव रखता है, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण बन जाता है। यहाँ पर आपको सोचने की, विचार करने की आवश्यकता है। देखा जाए अगर हम बात करें पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान, तो पंजाब के मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत थानेसर का अपना एक विशेष स्थान है। थानेसर देखा जाए तो कई चीज़ों के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है और ये जो है थानेसर हरियाणा राज्य में सरस्वती सागर के किनारे स्थित थानेसर शहर इतिहास दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। यानी ये स्थान जो है सरस्वती सागर के किनारे स्थित है थानेसर, और ऐतिहासिक दृष्टिकोण से भी ये महत्वपूर्ण स्थान बन जाता है। देखा जाए तो यह कुरुक्षेत्र जिले में आता है, यानी इसका जो है जिला कुरुक्षेत्र है और कुरुक्षेत्र का ही एक पार्ट है थानेसर, इसलिए भी इसका महत्व बढ़ जाता है। थानेसर का नाम संस्कृत शब्द स्थानीश्वर से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है भगवान का घर। यानी देखा जाए तो थानेसर इसलिए भी इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि यहाँ पर कई संस्कृति यहाँ पर मिली हुई है और जैसे देखा जाता है और इसका नाम का अर्थ आता है थान थानेश्वर यानी भगवान का घर, तो ये इसका मतलब कोई ना कोई महत्वपूर्ण घटना यहाँ पर अवश्य घटी है और इसलिए भी महत्वपूर्ण है। थानेसर का जो है स्थापना छठवीं शताब्दी के में जो है गुप्त साम्राज्य के पतन के उपरांत हुई। जब गुप्त साम्राज्य खत्म हुआ तब थानेसर की जो है स्थापना हुआ और माना जाता है कि भगवान शिव की उपासक जो है पुष्पभूति ने इसका जो है स्थापना की थी। अब देखिए इस पे जो है कुछ पुरातन कथा भी यहाँ पर जुड़ी हुई है कि भगवान शिव के उपासक जो है पुष्पभूति ने इसका स्थापना किया थानेश्वर का, इसलिए इसका जो है शाब्दिक और जो है भगवान का घर भी नाम पड़ता है।
हर्षवर्धन वंश पर यहाँ पहला शासक था, जो हर्षवर्धन था यहाँ पर पहला शासक था जिसने इसे अपनी राजधानी बनाया। बाद में अपने जीजा के मृत्यु के बाद उसने कन्नौज को भी थानेसर के साम्राज्य में मिला लिया। लेकिन ये भी महत्वपूर्ण बात आता है कि हर्षवर्धन जो है पहला शासक था जिसने जो है अपनी राजधानी थानेसर को बनाया, लेकिन अपने जीजा की मृत्यु के उपरांत जो है इसने जो है इसको उसमें राज्य में मिला, मिला लिया। तो ये भी महत्वपूर्ण बात है कि इसने कन्नौज को भी थानेश्वर के साम्राज्य में मिला लिया। और देखा जाए तो 1014 ईस्वी में मोहम्मद गजनी ने यहाँ आक्रमण भी किया और वह चक्रस्वामी मंदिर को लूट कर नष्ट भी कर दिया। तो ये महत्वपूर्ण बात है कि 1014 में मोहम्मद गजनी जब आक्रमण किया, चक्रस्वामी मंदिरों को भी लूट कर नष्ट कर दिया। अब यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन ये होगा कि मोहम्मद गजनवी कभी दो एक हज़ार नौ में आ रहा है, कभी आठ में आ रहा है, कभी चौदह में, कभी तेरह में। तो मैं आपको बता दूं, मोहम्मद गजनवी हमेशा भारत पे आता था, आक्रमण करता था और यहाँ से अपार धन लूट के अपने देश ले जाता था और अपने पीछे जो है हमेशा एक गुलाम शासक को यहाँ का गवर्नर बनाकर जाता था। तो मोहम्मद गजनवी कुछ इसी तरह के जो है कार्य करता था और उसने थानेसर को भी नहीं बख्शा और 1014 ईस्वी में मोहम्मद गजनवी ने यहाँ आक्रमण किया और चक्रस्वामी मंदिर को लूट कर नष्ट कर दिया। और वह थानेसर के खूब धन एवं बंदी लेकर गजनी लौटा। यानी देखा जाए तो यहाँ के थानेसर में जितने धन थे सबको जो है यहाँ से लूट कर ले गया। यहाँ दारा शिकोह के सूफी उस्ताद शेख जो है चिल्ली का मकबरा भी है, जिस पर पलियंस स्थापत्य का प्रभाव देखा जा सकता है। कहते हैं थानेसर जो है में कई सिख गुरुओं का भी दर्शन दिए, वह इसकी याद में यहाँ जो है गुरुद्वारे भी बनाए गए हैं, जैसे गुरुद्वारा तीसरी, सातवीं पताश पताशी, नवी पताशी। देखा जाए तो काफ़ी यहाँ पर गुरुद्वारा बनाए गए हैं गुरुओं के याद में, क्योंकि यहाँ पर गुरु जो है अक्सर दर्शन देने के लिए आते थे। तो थानेश्वर इसलिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान बन जाता है। कहते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के बंटवारे के उपरांत यहाँ एक जो है बड़ा जो है शरणार्थी कैंप भी लगाया गया था। जब भारत, आपको पता ही होगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जो भारत और पाकिस्तान में बंटवारा हुई थी, तो बहुत से शरणार्थी जो थे पाकिस्तान से इंडिया में आए थे और इंडिया से जो है पाकिस्तान में गए थे। तो जो शरणार्थियों के रहन सहन खान पीन का व्यवस्था किया गया था, तो वो स्थल थानेसर थी और इसलिए भी महत्वपूर्ण है। इसके पास ही शहर का विकास होने लगा, यानी उसके बाद जो है शहर का काफ़ी विकास हुआ और 23 जनवरी 1973 में एक नए जिले कुरुक्षेत्र की स्थापना की गई। कहते हैं कुरुक्षेत्र काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रही और थानेसर इसका मुख्य शहर बनाया गया, यानी थानेसर जो है कुरुक्षेत्र का ही महत्वपूर्ण स्थान है।
और यह भगवान शिव की समर्पित जो है स्थान स्वर यानी महादेव दुख भजन महादेव मंदिर भी है। तो यहाँ पर शिव जो है भगवान शिव का मंदिर भी बनाया गया है, इसलिए भी यह स्थल काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। कहते हैं हिंदू धर्म में जो शिव को मानते हैं वो यहाँ पर ज़रूर जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर भजन महादेव मंदिर है तो उसको देखने के लिए जो है जाते हैं और अपने दुख दर्द को जो है यहाँ पर छुटकारा पाते हैं। तो ये थानेश्वर जो है काफ़ी महत्वपूर्ण, धार्मिक रूप से भी महत्वपूर्ण बन जाता है, जो काफ़ी ज़रूरी है।
इसी के साथ जो है दोस्तों हमारा टॉपिक आज खत्म हो रहा है, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर पहली बार अगर आप वीडियो देख रहे हो, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, तो सब्सक्राइब करना आपका फ़र्ज़ बन जाता है। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि जो भी मैं आप क्लास के रिगार्डिंग कोई भी वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन जो है समय समय पर आपको प्राप्त होता रहेगा। अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा, अगर आप दोबारा से Tripan study centre पर आने की कोशिश कीजिएगा तो वहाँ पर आप Tripan लिखिएगा तो जो है वो त्रिपस कर देगा, ठीक है। जो आप गूगल पर सर्च करेंगे वो त्रिपस कर देगा, जिसकी वजह से आप जो है मेरे वीडियो का जो है फ़ायदा नहीं उठा पाओगे। तो सोचिए मत, विचार मत कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप सोचते होइएगा कि मेरे जो एग्जाम खत्म हो जाने के मेरा क्या ज़रूरत है Tripan study centre से, ठीक है, तो इसलिए सब्सक्राइब नहीं करने का सोचिएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, Tripan study centre जो है बहुत हेल्पफुल है। क्यों? क्योंकि ये जो है आपके eighth class, nine, tenth, eleven, twelfth जो आर्ट्स के सब्जेक्ट को कवर करता ही है, प्लस जो है ये एन आई सी बोर्ड के जो है टेंथ प्लस टू को भी कवर करता है। साथ में बी ए जो है फर्स्ट ईयर से लेकर सिक्स सेमेस्टर तक बच्चों के लिए ये अग्रसर रहेगा आर्ट्स सब्जेक्ट में। तो सोचिए नहीं, विचार नहीं कीजिए, काफ़ी जो है Tripan study centre का फ़ायदा ही फ़ायदा है, ठीक है। अगर आप मुझे प्रोत्साहित करोगे तो आपके लिए मैं तरह तरह के वीडियो बनाऊंगा जो आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। एग्जाम के तौर पे मैं आपको जो है पेपर भी आपको सोल्यूशन करके दिखाऊंगा जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अगर नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरा मनोबल घटेगा, तो हो सकता है कि आपको फिर दोबारा मैं ना वीडियो बनाऊं और आपको फ़ायदा ना पहुंचाऊं। तो अभी भी नहीं सोचिए, मेरा जितना आप फैलाइएगा, जितने दूसरे बच्चों के साथ शेयर कीजिएगा, उतना जो है मैं आपके लिए कार्य करने में अग्रसर रहूँगा, ठीक है दोस्तों। इसलिए सोचिए मत, विचार मत कीजिए, अभी सब्सक्राइब कीजिए और अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाइए और दूसरे बच्चों के साथ भी शेयर कीजिए, ठीक है दोस्तों। अपना ध्यान रखना, बाय।